Hello, very good morning to all of you. Welcome you all in Bhargav biology classes. मैं हूं आपका एजुकेटर और मेंटर डॉक्टर एन के Bhargav. जैसे कि पिछले क्लास में हम लोग ह्यूमन रिप्रोडक्शन की सीरीज में स्पर्मेटोजेनेसिस के प्रोसेस को देख चुके हैं, यानी ये स्पर्म्स के प्रोडक्शन के प्रोसेस को देख चुके हैं। इसमें हम देख चुके थे कि जो आपका टेस्टिस होता है वो टेस्टिस के अंदर में आपके ढाई सौ लोब्यूल्स पाए जाते हैं, कंपार्टमेंट्स पाए जाते हैं, जिसे हम लोग बोलते हैं टेस्टिकुलर लोब्यूल्स। इस टेस्टिकुलर लोब्यूल्स के अंदर जो है आपके सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स पाए जाते हैं, जिसकी संख्या एक से तीन होती है। जब इस सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स को हम लोग कट करते हैं तो इसके अंदर में आपके दो सेल पाए जाते हैं। पहले को बोलते हैं हम लोग स्पर्मेटोगोनियम सेल और दूसरे सेल को हम लोग बोलते हैं सेरेटोली सेल्स। तो स्पर्मेटोगोनियम सेल में जब मियोसिस की प्रोसेस होती है तब ये जाके आपके स्पर्मेटोजोआ सेल का फॉर्मेशन करते हैं और सेरेटोली सेल जो होती है वो उनको न्यूट्रिशन देने का काम करते हैं। ये पिछले क्लास में हम लोग पढ़ चुके थे। जब ये स्पर्म्स जो है आपको डिफरेंट पाथवे से होकर गुजरता है तो ग्लैंड्स के द्वारा जो भी सेक्रेशन किया जाता है, ये ग्लैंड्स जब अपने फ्लूइड्स को या अपने एंजाइम्स को जब इसमें मिक्स कर देते हैं तो फाइनली ये सीमेन का रूप ले लेता है। तो आज के क्लास में हम लोग देखेंगे स्ट्रक्चर ऑफ स्पर्म, यानी जो स्पर्म्स का फॉर्मेशन किया था वो स्पर्म्स का स्ट्रक्चर कैसे होता है। एक्चुअली जो आपके स्पर्म्स होते हैं ये माइक्रोस्को-, माइक्रोस्कोपिक होते हैं। अगर देखा जाए तो स्पर्म जो होते हैं वो बहुत ही छोटे होते हैं, ये माइक्रोस्कोप की मदद से ही दिखाई पड़ते हैं। तो इसके कुछ डिफरेंट पार्ट्स होते हैं, उन पार्ट्स के नाम आपको याद रहना चाहिए और साथ-साथ इसके स्ट्रक्चर याद होना चाहिए। कई बार एग्जामिनेशन में इसके स्ट्रक्चर दे देते हैं और उसको पार्ट्स के नेमिंग करने के लिए आपको, अ, दे दिए जाते हैं, तो आपको ये माइंड मेकअप होना चाहिए। तो सबसे पहले याद रखिएगा कि इसके पार्ट्स में एक इंपॉर्टेंट पार्ट्स होते हैं जिसे हम लोग बोलते हैं हेड। इस हेड पार्ट्स में आपके जो है क्रोमोसोम पाए जाते हैं, यानी इसके अंदर जो है आपके न्यूक्लियस देखने को मिलते हैं, और बीच वाला जो पार्ट होता है उसे बोलते हैं हम लोग नेक, जो आगे चल के मिडिल पीस बनाता है। ये देख सकते हैं, इसे हम लोग बोलते हैं नेक, और नेक से फाइनली जो है मिडिल पीस का फॉर्मेशन होता है। कुछ इस तरह से आपका मिडिल पीस का फॉर्मेशन होगा और मिडिल पीस आगे चल के आपके टेल का फॉर्मेशन करेंगे। तो ये जो इसके इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं, ये सारे इंपॉर्टेंट पार्ट्स का आपका नेमिंग याद होना इंपॉर्टेंट है, यहाँ देख सकते हैं। और ये जो फिगर आपके माइक्रोस्कोपिकली है, जब माइक्रोस्कोप की मदद से देखेंगे तब जाके अच्छे से ये क्लियर हो पाएंगे। ये जो इंपॉर्टेंट पार्ट है, यहाँ पे आपकी एक बाहर आउटर मेम्ब्रेन होते हैं जिसे हम लोग बोलते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन। क्योंकि आपके स्पर्म्स भी एक तरह के सेल हैं तो ऑफकोर्स इसमें आपके प्लाज्मा मेम्ब्रेन होंगे जो कि आउटर मेम्ब्रेन होते हैं किसी भी सेल के। और इसके अंदर जो है आपके न्यूक्लियस दिखाई पड़ते हैं कुछ इस तरह से। और ये जो स्ट्रक्चर है यहाँ पे सेंटर में, ये जो होता है न्यूक्लियस होता है, जिसके अंदर में आपका जेनेटिक मटेरियल पाया जाता है। प्रत्येक जितने भी सेल होते हैं वो सब सेल के जो जेनेटिक मटेरियल होते हैं, उस सेल के जो कैरेक्टरिस्टिक होता है, इसी न्यूक्लियस के अंदर में देखने को मिलते हैं। और ये जो स्पेस देख रहे हैं इसमें आपके एक हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स पाए जाते हैं। इस हाइड्रोलिटिक एंजाइम का मेन फंक्शन होता है आपके जो ओवम होते हैं उस ओवम के अंदर एंटर करने के लिए जो उसके फर्स्ट लेयर होते हैं, जोना पेलुसिडा लेयर, उस लेयर को ब्रेक करने होते हैं, जिसमें इसका एक बहुत बड़ा रोल है। तो इस वाले पार्ट को हम लोग बोलते हैं एक्रोसोम। इस वाले पार्ट को हम लोग बोलते हैं एक्रोसोम, जिसके अंदर में आपके हाइड्रोलिटिक एंजाइम पाए जाते हैं, हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स पाए जाते हैं, हाइड्रोलाइज करने काम करेंगे। इस वाले पार्ट को हम लोग बोलते हैं न्यूक्लियस। इस न्यूक्लियस के अंदर जो है आपके मटेरियल होते हैं, जो भी आपके क्रोमोसोम वगैरह होते हैं, डीएनए आरएनए, आपके जो भी जीन्स होते हैं, इसी न्यूक्लियस के अंदर देखने को मिलते हैं। ठीक है, और यहाँ पे नीचे आओगे तो इसे हम लोग बोलते हैं नेक। ये आपके हो गए नेक। और इस वाले रीजन को हम लोग बोलते हैं मिडिल पीस। इस मिडिल पीस के अंदर में माइटोकॉन्ड्रिया देखने को मिलते हैं। ये माइटोकॉन्ड्रिया जो होते हैं सेल्स को एनर्जी देने का काम करते हैं। हम सभी जानते हैं कि माइटोकॉन्ड्रिया को हम लोग सेल का पावर हाउस के नाम से भी जानते हैं। तो इसके अंदर में आपके माइटोकॉन्ड्रिया देखने को मिलते हैं, जो कि आपको सेल्स को एनर्जी देने का काम करते हैं। जब भी सेल्स की सेल्स, चूंकि स्पर्म सेल्स जो होते हैं ये मोटाइल सेल होता है, एक जगह से दूसरे जगह जाता है, मूवेबल होता है, तो उसको लॉट्स ऑफ एनर्जी चाहिए होता है for male, male body parts to female body part transfer के लिए। ये जो आपको देख रहे हैं इसे हम लोग बोलते हैं माइटोकॉन्ड्रिया। और यहां से जो ये जो स्ट्रक्चर देख रहा है इसे हम लोग बोलते हैं टेल। इस वाले रीजन को हम लोग बोलते हैं टेल। तो I hope आप लोग ये समझ रहे हैं। This is the structure of sperms. इस स्ट्रक्चर स्पर्म में कौन-कौन से पार्ट्स आ जाएंगे? सबसे पहला वाला पार्ट जिसे हम लोग बोलते हैं हेड, इस वाले रीजन को हम लोग बोलेंगे नेक, ये वाले रीजन को बोलेंगे मिडिल पीस, और नीचे जो बोलेंगे इसे हम लोग टेल। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है आपका न्यूक्लियस, क्योंकि न्यूक्लियस में जो आपके, अ, जेनेटिक मटेरियल होते हैं, एक्चुअली इसका मेन मोटो होता है स्पर्म सेल का कि जेनेटिक मटेरियल को ओवम सेल के पास पहुंचा देना, क्योंकि फ्यूजन तो वहीं पे देखने को मिलते हैं आपके, तो दोनों का फ्यूजन से ही आगे फिर जाइगोट का फॉर्मेशन होता है। तो मेन फंक्शन है ये न्यूक्लियस को, न्यूक्लियस में जो जेनेटिक मटेरियल है वो ओवम सेल तक पहुंचाना। इसमें सबसे बड़ा रोल निभाते हैं mitochondria and the tail. Tail जो होते हैं वो पीछे से पुश करने काम करते हैं और माइटोकॉन्ड्रिया जो होते हैं वो एनर्जी देने काम करते हैं ताकि जो है स्पर्म सेल्स आगे की तरफ बढ़ सके। तो ये जो था आपका स्ट्रक्चर है स्पर्म था। अब हम लोग जो है एक इंपॉर्टेंट टॉपिक शुरू करने वाले हैं जिसका नाम है female reproductive system. तो जिस तरह से हम लोग मेल reproductive system पढ़े थे उसी तरह से आपके female reproductive system है, दोनों में कुछ खास डिफरेंस नहीं है। मेल reproductive system में मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन थे, वैसे ही female reproductive system में आपके फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स देखने को मिलते हैं। female reproductive system में सेम चीज आपके प्राइमरी और सेकेंडरी ऑर्गन देखने को मिलते हैं। प्राइमरी ऑर्गन वो होते हैं जो कि कंजेनिटली प्रेजेंट होते हैं और सेकेंडरी ऑर्गन वो है जो कि आपके by, after the age mature होते हैं। तो मैं इसे मिटाना चाहूंगा। अब हम लोग का टॉपिक है female reproductive system. Female reproductive system भी ग्रुप ऑफ ऑर्गन्स है जिसमें हम लोग जो है अलग-अलग ऑर्गन्स के बारे में पढ़ते हैं और उनके फंक्शंस पढ़ते हैं। तो हमारा हेडिंग होगा female reproductive system. Female reproductive system. अगर female reproductive system को अब हम लोग क्लासिफिकेशन करें तो कुछ ऐसे कर सकते हैं कि female reproductive system में दो तरह के होते हैं। पहला एक प्राइमरी सेक्स ऑर्गन और दूसरा जिसे हम लोग बोलते हैं secondary sex organ. Primary sex organ में जिस तरह से आपके मेल में टेस्टिस पाया जाता है जो कि स्पर्म सेल के प्रोडक्शन करता है, उसी तरह से फीमेल में आपके ओ, ये ओवरी पाया जाता है जो कि ओवम सेल के प्रोडक्शन करता है। तो दोनों एक दूसरे के साथ होमोलोगस हैं, एक जैसे ही काम फंक्शन करने वाले होते हैं। तो यहाँ पे कह सकते हैं कि जिस तरह से आपके टेस्टिस थे मेल, उसी तरह से फीमेल में जो है ये आपके प्राइमरी सेक्स ऑर्गन में हो जाएंगे ओवरी, और सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन में इसमें आ जाएंगे आपके फैलोपियन ट्यूब, आपके यूटेरस, विजाइना, बल्वा और एक ग्लैंड्स देखने को मिलते हैं जिसे हम लोग बोलते हैं मेमोरी ग्लैंड। इस मेमोरी ग्लैंड की इंपॉर्टेंट होता है मिल्क का सिक्रेशन करना। तो यहाँ पर लिख सकते हैं सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन में जो है आपके सबसे पहले हो जाएंगे यूटेरस, यूटेरस अलग ही होते हैं फैलोपियन ट्यूब, फैलोपियन ट्यूब देखने के बाद हमें मिलता है वजाइना और वल्वा, जो कि एक्सटर्नली विजुअल होते हैं। और आपके एक ग्लैंड्स दिखाई पड़ते हैं, ये ग्लैंड जो है इसका नाम है हम लोग का मेमेरी ग्लैंड, इसको हम लोग मेमेरी ग्लैंड बोलते हैं। ये मेमेरी ग्लैंड का मेन काम होता है मिल्क का सेक्रेट करना। तो I hope आप लोग समझ रहे हैं female reproductive system, primary, secondary. Primary में ओवरी और सेकेंडरी में uterus, fallopian tube, vagina, vulva और एक ग्लैंड होता है जिसे हम लोग बोलते हैं मेमेरी ग्लैंड। ठीक है, अब हम इसका एक छोटा सा इमेज बनाएँगे ताकि इसको हम लोग अच्छे से समझ चुके, समझ सकें। तो मैं इसे मिटाना चाहूंगा। इमेज बहुत ही सिंपल है, आप घर पे भी ट्राई कर सकते हैं इसका। अगर आप बोर्ड के स्टूडेंट हैं, इस बार बोर्ड दे रहे हैं तो आपके लिए फिगर बहुत इंपॉर्टेंट रखता है। अगर आप नीट स्टूडेंट हैं तब भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। कई बार एग्जामिनेशन में आपके फिगर दे दिए रहते हैं और उसके डिफरेंट पार्ट्स को नेमिंग करने के लिए आते हैं, तो इस पे थोड़ा विशेष ध्यान देना है। ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हैं ये आपके हो जाएंगे ये आपके इंपॉर्टेंट पार्ट हो जाएंगे फैलोपियन ट्यूब, और ये जो है आपके फैलोपियन ट्यूब का डिफरेंट स्ट्रक्चर हो जाएगा, देख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने बना दिया, ये दोनों आपके हो जाएंगे फैलोपियन ट्यूब जो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है, सेकेंडरी है। और यहाँ पे जो है आपके पास जाते हैं ओवम सेल जो कि एलमोंड के शेप का होता है, और ये एक लिगामेंट्स के थ्रू जो होते हैं ये आपकी यूटेरस से बॉडी से कनेक्टेड होते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं ये जो है आपकी हो जाएंगी ओवरी जिसकी संख्या होती है दो, और ये जो है एब्डोमिनल कैविटी के नीचे पाए जाते हैं आपके दोनों साइड में, देख सकते हैं। ये आपके प्राइमरी सेक्स ऑर्गन हो गए जिसे हम लोग बोलते हैं ओवरी। और ये जो पार्ट देख रहे हैं इसे हम लोग फैलोपियन ट्यूब बोलते हैं। इस फैलोपियन ट्यूब का अपना अपना नाम है। सबसे पहले इस वाले पार्ट को हम लोग बोलते हैं इनफंडिबुलम, जो कि आपके ओवरी के पास होते हैं, उसे इनफंडिबुलम बोलते हैं। ये वाला पार्ट को हम लोग बोलते हैं एम्पुला, जो इनफंडिबुलम के बाद होते हैं उसे एम्पुला बोलते हैं। और यही पे फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस देखने को मिलते हैं। इस वाले पार्ट को हम लोग बोलते हैं इस्थमस। ठीक है, ये तीनों पार्ट यानी इनफंडिबुलम, एम्पुला और इस्थमस, तीनों को मिला के हम लोग बोलते हैं फैलोपियन ट्यूब। ये एग्जामिनेशन में आप क्या आ सकते हैं, मस्ट रिमेंबर दिस। इस वाले पार्ट को हम लोग बोलते हैं ओवरी। और यहाँ पे कुछ फिंगर लाइक स्ट्रक्चर बन रहा है इधर भी और इधर भी, जो आपके ओवम सेल को जो है रिसीव करने का काम करते हैं। इस वाले पार्ट को हम लोग बोलते हैं फिम्ब्री।
ठीक है। और यहाँ जो देख रहे हैं ये हो गया आपका यूटेरस का बॉडी, इस वाले पार्ट को हम लोग बोलते हैं फंडस, यहाँ पे देख सकते हैं। अब इसके साथ साथ जो है इसमें कुछ लेयर्स पाए जाते हैं, उस लेयर्स का नाम याद रखना बहुत जरूरी है, क्योंकि इसका एक मेजर रोल होता है आपके यूटेरस की कंट्रैक्शन और रिलैक्सेशन में। तो देख सकते हैं ये जो है आपका यूटेरस, ये जो है आपका मसल्स हो गए जो कि यूटेरस को कंट्रैक्ट और रिलैक्स कराने का काम करते हैं। तो ये जो है आपके बने मसल्स ऑफ यूटेरस। इसमें तीन मसल्स देखने के बाहरी मसल्स को हम लोग बोलते हैं पेरीमेट्रियम, बीच वाले मसल्स को हम लोग बोलते हैं मायोमेट्रियम, और सबसे अंदर वाली मसल्स को बोलते हैं हम लोग इंडोमेट्रियम। ये तीनों मसल्स के अपने अपने रोल है इसमें, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं इसे हम लोग बोलते हैं, यहाँ पे आपका यूटेरस खत्म हो गया और यूटेरस एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर में खुलता है जिसे हम लोग बोलते हैं सर्विक्स, और सर्विक्स के सबसे बाहर वाले स्ट्रक्चर को हम लोग बोलते हैं वेजाइना, जिससे एंट्री होता है स्पर्म्स का, ठीक है। तो ये जो आपके स्ट्रक्चर हैं इसे हम लोग बोलते हैं female reproductive system. इस female reproductive system में आपके पेयर ऑफ ओवरीज देखने को मिलते हैं, पेयर ऑफ फैलोपियन ट्यूब होते हैं, एक आपका बॉडी होता है, इसको बोलते हैं फंडस। सो इस रीजन में देख सकते हैं, इस रीजन में सबसे पहले यहां से आपके ओवम जो होते हैं मैच्योर होके सबसे पहले ओवम जो है यहाँ पे आते हैं। ये ओवम सेल जैसे यहाँ पे आते हैं तो इसमें कुछ आपके टिश्यू होते हैं जो इसको पुश करते हैं और पुश करते ही यहाँ पे लाते हैं इन एम्पुलर रीजन में। जैसे ही एम्पुलर रीजन में आता है तो जिस दौरान सेक्सुअल इंटरकोर्स होता है उस दौरान ये नीचे से जो है आपके स्पर्म्स जो होते हैं कुछ ऐसे पास करते हैं और ये स्पर्म्स जो है जाके इसे फ्यूज करते हैं और जैसे इसे फ्यूज करेंगे यहाँ पे आपके देख सकते हैं फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस हो जाती है। तो इस तरह से कुछ स्ट्रक्चर होता है आपके स्पर्म्स का। याद रखेंगे इसके इंपॉर्टेंट पार्ट्स, फैलोपियन ट्यूब, बॉडी यानी यूटेरस, नीचे आपके सर्विक्स और दो आपके ओवरी। फैलोपियन ट्यूब का पार्ट हो जाएंगे इनफंडिबुलम, जो यहाँ पे, अ, ओवरी के बहुत करीब होते हैं उसे इनफंडिबुलम बोलते हैं। इनफंडिबुलम वाले पार्ट्स के आगे जो है इसे बोलते हैं एम्पुला, एम्पुला वाले आगे पार्ट्स बोलते हैं हम लोग इस्थमस, जो कि यूटेरस से बहुत ही करीब होता है। ये था आपका female reproductive system. अब हम लोग जो है इसका एंट्रोपोस्टीरियर, अ, जो है एक फिगर इमेज, इमेज बनाने की कोशिश करेंगे, उसे समझने की कोशिश करेंगे ये तो आपके एब्डोमिनल कैविटी के अंदर दिखाई पड़ते हैं, लेकिन बाहर से आपके जो वल्वा पाए जाते हैं उसके स्ट्रक्चर कैसे होते हैं, ठीक है। चलिए तो एक छोटा सा इमेज हम बना के इसे समझने की कोशिश करेंगे। मैं इसे अभी मिटाऊँगा, आप इसे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अगर आप इच्छुक हैं तो। अब हम लोग देखेंगे इसका एंट्रोपोस्टीरियर इमेज कैसा बनेगा। एंट्रोपोस्टीरियर जो है आपके female reproductive system कैसे दिखाई पड़ते हैं, जिसमें आपके जो है, अ, एक्सक्रीटरी सिस्टम यानी यूरिनरी सिस्टम वाले पार्ट्स भी दिखाई पड़ेंगे और आपकी reproductive system वाले पार्ट्स भी दिखाई पड़ेंगे। तो सबसे पहले जो है इसमें ये जो पार्ट बन गया आपका एंट्रोपोस्टीरियर डायरेक्शन का, यहाँ पे आपके जो है एक ब्लैडर पाया जाता है जिसे हम लोग बोलते हैं यूरिनरी ब्लैडर। इस यूरिनरी ब्लैडर का काम होता है यूरिन का पास आउट करना। ये हम लोग मेल reproductive system में भी देख चुके हैं कुछ इस तरह से। और ये भी एक ओपनिंग में खुलता है जिसे यूरेथ्रल ओपनिंग बोलते हैं, जो कि आपकी, अ, वाल्वा के अंदर ही पाया जाता है। और यहाँ पे देख सकते हैं जस्ट इसके ऊपर आपके यूटेरस जो है, ऐसे सामने से मैंने स्ट्रक्चर ऐसे बनाया था, लेकिन एक्चुअली आपके यूटेरस जो होते हैं ये अंदर अंदर जाके ही ऐसे टर्न हो जाते हैं कुछ इस तरह से स्ट्रक्चर। ये फिगर आपके एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है, अगर आप एनसीईआरटी लेके बैठे होंगे तो आपको ये दिख रहा होगा। तो इस तरह से कुछ, इस तरह से कुछ स्ट्रक्चर जो बनते हैं ये बनते हैं यूटेरस का, देख सकते हैं। और यूटेरस जो है ये ओपन होता है आपका सर्वाइकल कनाल में यानी सर्विक्स में, और इन दोनों की जो ओपनिंग होती है वो होती है वल्वा के अंदर, कुछ इस तरह से। यहाँ पे एक आपके इंपॉर्टेंट बोन पाया जाता है जिसे हम लोग बोलते हैं प्यूबिक बोन, जो कि सामने होता है। और इसी प्यूबिक बोन पे प्यूबिक रीजन पाया जाता है जिसे प्यूबिक हेयर दिखाई पड़ते हैं, जो कि सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक का एक रीजन है। तो यहाँ पे एक छोटा सा मैंने बोन बना दिया जिसे हम बोलते हैं प्यूबिक बोन, देख सकते हैं। और ये जो है इसका सिंगल सा ओपनिंग है जिसमें आपके जो है, अ, क्या बोलते हैं यूरिनरी सिस्टम भी ओपन होता है और आपके reproductive system भी ओपन होता है फीमेल का।
तो ये जो ओपनिंग है जिसमें आपके ये वाला जो पार्ट हो गया ये female reproductive system का पार्ट हो गया, और ये जो पार्ट हो गया आपके यूरिनरी सिस्टम का पार्ट हो गया, कुछ इस तरह से। और इसके जस्ट अपोजिट में आपके देख सकते हैं ये आपके एनस हो गए, ये जो रीजन हो गया ये आपके एनस हो गया, ये इंटेस्टाइन वाला रीजन हो गया जहाँ से एनस के थ्रू जो है आपके फिकल मटेरियल जो होते हैं वो बाहर निकलते हैं। तो ये जो तीनों का ओपनिंग देखे, ये आगे के तरफ में जो ओपनिंग हो गया ये सामने आपके प्यूबिक बोन हो गए, ये जो है आपके यूरिनरी ब्लैडर हो गया जिसमें यूरिन स्टोर होता है और इस यूरिन जो है इस, इस यूरेथ्रा के माध्यम से पास होता है और ये कॉमन ओपनिंग हो गया, यानी ये आगे बनाएँगे इसका इमेज, ये वल्वा वाला पार्ट हो गया जिसमें आपके यूरिनरी सिस्टम भी ओपन होते हैं और आपके reproductive system वाला पार्ट्स भी ओपन होते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं ये आपको फीमेल का यूटेरस हो गया और फीमेल यूटेरस जो होता है ये वाले रीजन में खुलते हैं जिसे हम लोग बोलते हैं सर्विक्स, और सर्विक्स जो है ये ओपन होते हैं आपके वल्वा के अंदर। तो इस तरह से आपके कुछ रीजन बनाते हैं और ये आपके बैक रीजन हो गए। तो ये जो टोटल था आपका female reproductive system का एंट्रोपोस्टीरियर इमेज हो गया। इस एंट्रोपोस्टीरियर इमेज में देख सकते हैं सबसे पहले इस वाले पार्ट को हम लोग बोलते हैं यूटेरस, ये जो है आपका हो गया यूरिनरी ब्लैडर, इस यूरिनरी ब्लैडर में ही यूरिन स्टोर होता है। अ, ये जो आपका हो गया प्यूबिक बोन हो गया, इसे हम लोग बोलते हैं यूरेथ्रा, जिसे यूरिन जो है वो पास आउट होता है। इसे हम लोग बोलते हैं वेजाइनल ऑरिफिस। इस वेजाइनल ऑरिफिस में जो है आपके दो ओपन्स दिखाने को मिलते हैं, एक पहला, अ, आपको यूरिन पास आउट के लिए और एक दूसरा जो आपके स्पर्म्स के लिए एंट्री के लिए होते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं इसे हम लोग बोलते हैं रेक्टम, ठीक है। और ये जो है आपका रीजन हो गया एनस का, ये वाला रीजन को हम लोग बोलते हैं सर्विक्स, जो कि यूटेरस इसके अंदर खुलता है, देख सकते हैं। और ये जो होता है ये बटक हो गया।
तो ये जो था आपका पूरा female reproductive system था, जिसमें मैंने यूरिनरी सिस्टम वाला पार्ट भी, यूरिनरी सिस्टम भी दिखाया मैंने, और इसके साथ साथ मैंने reproductive system वाला पार्ट भी दिखाया। Female reproductive system में इसमें इंपॉर्टेंट पार्ट हो गए, जिसे बोलते हैं हम लोग यूटेरस। यूटेरस के साथ साथ इसमें जो है आपके सर्विक्स हो गए, और सर्विक्स जिसमें खुलता है वो वेजाइनल ऑर्फिस हो गया। यहाँ पे आपके यूरिनरी सिस्टम वाला पार्ट हो गया। सबसे पहले यहाँ पे मैंने बता दिया यूरिनरी ब्लैडर हो गया। यूरिनरी ब्लैडर जो होता है ये, ये भी आपके जो है यूरेथ्रा में खुलेगा, यूरेथ्रा जो है ये वेजाइनल ऑर्फिस के अंदर खुलता है। और ये जो पीछे वाला पार्ट हो गया ये आपके रेक्टम हो गए, जिससे एनस के थ्रू आपके जो है वो फीकल मटेरियल बाहर निकलते हैं, एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स बाहर निकलते हैं। तो ये था आपका anteroposterior direction of the female reproductive system, या एंट्रोपोस्टीरियर इमेज हो गया। I hope आप लोग ये समझ रहे हैं। अब हम लोग जो है एक वल्वा का यानी वेजाइनल ऑर्फिस का एक छोटा सा इमेज ड्रॉ करेंगे, जिसमें हम लोग समझेंगे कि आपके जो ओपनिंग्स होते हैं वो कैसे होते हैं, और इसमें जो है <clears throat> इनका जो है आगे का वल्वा का स्ट्रक्चर कुछ कैसे दिखाई पड़ता है, वो लोग हम लोग समझेंगे। I hope आप लोग ये समझ रहे हैं। चलिए तो आगे हम लोग देखेंगे वल्वा। तो वल्वा हम बता चुके हैं आपको पहले भी, और अभी बता रहे हैं कि वल्वा जो होता है ये दो लिप से मिलकर बना होता है, जिसको हम लोग बोलते हैं लेबिया मेजोरा एंड लेबिया माइनोरा। और इसके अंदर जो होता है एक सेंसिटिव पार्ट्स होता है जिसे हम लोग बोलते हैं क्लाइटोरिस। ये क्लाइटोरिस जो होता है वो फीमेल में फीमेल ऑर्गेज्म के लिए होता है। और इसके अंदर जो है दो ओपनिंग्स दिखाई पड़ते हैं। ये ओपनिंग्स में एक जो है आपका वेजाइनल ओपनिंग होते हैं और दूसरा जो होता है वो आपका यूरेथ्रल ओपनिंग होता है, जिसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा बनेगा। जरा छोटा सा इमेज बनाने की कोशिश करेंगे। ये वाला जो रीजन मैंने बनाया इसे हम लोग बोलते हैं मोन्स प्यूबिस। जो आपने सामने से भी देखा कि प्यूबिस रीजन, प्यूबिक बोन पाया जाता है, एक्चुअली हम इसी के बारे में बात कर रहे थे। इसे हम लोग मोन्स प्यूबिस बोलते हैं। इस मोन्स प्यूबिस रीजन पे एक कसिन फैट दिखाई पड़ते हैं जिसके ऊपर आपके प्यूबिक हेयर पाए जाते हैं, तो इसे हम लोग बोलते हैं मोन्स प्यूबिस। इस मोन्स प्यूबिस रीजन में आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है आपके दो लीप लाइक स्ट्रक्चर दिखाई पड़ेंगे।
ये दो लीप लाइक स्ट्रक्चर दिखाई पड़ेंगे। एक को हम लोग लेबिया मेजोरा बोलते हैं और दूसरे को बोलते हैं हम लोग लेबिया माइनोरा। ठीक है, यहाँ पे जो है आपके ओपनिंग्स बनेंगे। सबसे पहले यूरेथ्रल ओपनिंग, सबसे ऊपर में आपके यूरेथ्रल ओपनिंग्स दिखाई पड़ते हैं और नीचे की तरफ जो होता है इसे हम लोग बोलते हैं वेजाइनल ओपनिंग। और यहाँ पे बहुत सारे आपके फोल्ड ऑफ टिश्यू दिखाई पड़ते हैं। और इसके जस्ट नीचे जो है आपकी वेजाइना वाला ओपनिंग्स दिखाई पड़ते हैं और यूरेथ्रल ओपनिंग्स दिखाई पड़ते हैं कुछ इस तरह से। इसमें आपके दो ऐसे पोर्स दिखाई पड़ेंगे, ओपन पोर्स दिखाई पड़ेंगे। इसमें सबसे ऊपर वाले पोर्स को हम लोग बोलते हैं यूरेथ्रल ओपनिंग और नीचे वाले पोर्स को हम लोग बोलते हैं वेजाइनल ओपनिंग। तो सबसे ऊपर वाले जो पोर्स होते हैं ये आपके बनाते हैं यूरेथ्रल ओपनिंग, जिससे यूरिन पास आउट होता है, और नीचे वाला एक छोटा सा पोर्स बनता है जिसे हम बोलते हैं ये वेजाइनल ओपनिंग। यहाँ पे जो है आपकी वेजाइनल ओपनिंग है। तो ये जो आपका था ये था फीमेल वल्वा। इस फीमेल वल्वा में सबसे ऊपर वाला रीजन जहाँ पे आपका प्यूबिक रीजन होता है, यहाँ पे आपके हेयर फॉलिकल्स देखने को मिलते हैं जिसे हम लोग बोलते हैं प्यूबिक हेयर, इसे हम लोग बोलते हैं प्यूबिक हेयर। और यहाँ पे जो देख सकते हैं इसे बोलते हैं हम लोग लेबिया मेजोरा। ये दोनों रीजन पाए जाते हैं, इसे हम लोग बोलते हैं लेबिया मेजोरा। और इसके अंदर वाला रीजन को हम लोग बोलते हैं, ये लेबिया मेजोरा हो गया, इधर भी और इधर भी। ये आपके जो है अंदर में एक और पाया जाता है जिसे हम लोग बोलते हैं लेबिया माइनोरा, इसे हम लोग बोलते हैं लेबिया माइनोरा। जो आपके छोटा लीप होता है उसे लेबिया माइनोरा, जो बड़ा लीप होता है उसे हम लोग बोलते हैं लेबिया मेजोरा। इस वाले रीजन को हम लोग बोलते हैं क्लाइटोरिस। और उसके नीचे जो देखने को मिलते हैं ये है आपका यूरेथ्रल ओपनिंग, जिससे आपके यूरिन पास आउट होते हैं। और यहाँ पे आपके होते हैं वेजाइनल ओपनिंग। ये आपका पूरा फीमेल वल्वा। और यहाँ पे एक छोटा सा ओपनिंग होता है जिससे आपके जो होते हैं एनस के थ्रू जो है आपके फिकल मटेरियल एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स बाहर होते हैं, इसे हम लोग बोलते हैं एनस। तो ये जो है आपका पूरा female reproductive system है। इस female reproductive system में आज हम लोगों ने क्या क्या देखा। सबसे पहले देखा कि इसमें दो तरह के होते हैं, एक प्राइमरी और सेकेंडरी। की इंपॉर्टेंट सेक्स ऑर्गन है जिसे बोलते हैं हम ओवरी, जो आगे जो है ओवम सेल का फॉर्मेशन करता है और फीमेल गैमेट्स बनाता है। और दूसरा चीज देखिए इसमें सेकेंडरी सेक्स ऑर्गन, जिसमें हम लोग बहुत सारे ग्रुप ऑफ ऑर्गन्स देखे और एक ग्लैंड्स के बारे में देखे। तो एक आपके जो होते हैं जिसे हम बोलते हैं यूटेरस, इस यूटेरस से एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर निकलती है जिसे हम लोग बोलते हैं फैलोपियन ट्यूब। और फिर अंदर में देखते हैं कि आपके यूटेरस जो होता है एक छोटा सा एक कैविटी में खुल-, एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर में खुलता है, जिसे हम लोग बोलते हैं <clears throat> सर्विक्स। और सर्विक्स बाहर जो होता है वो विजाइना में खुलता है। और सबसे बाहर से आउटरमोस्ट जो विजुअल पार्ट होता है वो होते हैं आपके वल्वा। और वल्वा कुछ ऐसा दिखाई पड़ते हैं, इसको एंटीरियर पोस्ट एंटीरियर डायरेक्शन देखा जाए तो कुछ, अ, ऐसा दिखाई पड़ेंगे। इसमें दो आपके लिप लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, लेबिया मेजोरा और अंदर में लेबिया माइनोरा। सबसे ऊपर क्लाइटोरिस और उसके अंदर दो ओपनिंग, सबसे ऊपर यूरेथ्रल ओपनिंग जिससे यूरिन पास आउट होता है, और इसे हम लोग बोलेंगे वेजाइनल ओपनिंग जिससे आपके स्पर्म्स पास आउट होते हैं। सबसे नीचे में भी एक ओपनिंग दिखाई पड़ती है जिसे हम लोग बोलते हैं एनस। और यहाँ पे आपके कैसे न फैट होते हैं जिसके ऊपर जो है आपके हेयर फॉलिक्यूल्स पाए जाते हैं। इस हेयर फॉलिक्यूल्स को हम लोग बोलते हैं प्यूबिक हेयर। तो आई होप आप लोग इस वीडियो को अच्छे से समझ रहे हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो हम लोग जानेंगे ओजेनेसिस के प्रोसेस क्या होती है, यानी फीमेल में आपके फीमेल गैमेट्स यानी ओवम का फॉर्मेशन कैसे होता है। तो thank you so much, all the best. Please like, share and comments your query on the comment section. Thank you.